अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा शीर खुरमा। मैं आज भी मेरी जो दादी बनाती थी वही स्टाइल से बनाती हूँ और बहुत ही सिंपल है, बहुत ही बेहतरीन है, एकदम लजीज है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी शीर खुरमा बनाते हैं आज का। चलिए, ये है थ्री फोर्थ कप शक्कर, ये 25 ग्राम चारोली है। मैंने 2-3 पानी से धो के इसे 1-2 घंटे के लिए भिगाने रख दिया था, फिर छन्नी के अंदर छान लिया और उसे 10-15 मिनट के लिए रहने दिया। और ये अभी मैंने ये प्याली में डाले हैं। ये दोनों बादाम पिस्ते हैं, 50-50 ग्राम बारीक कटे हुए रेडीमेड है। और ये 1.5 लीटर दूध है और ये है 50 ग्राम सेवई रोस्टेड है। सबसे पहले 1.5 लीटर दूध एक अच्छी मोटे पैन की Pateeli में डाल दीजिए और बहुत अच्छे से धोइएगा, क्योंकि काफ़ी बार मुझे ये क्वेश्चंस आते हैं कि हमारे ये दूध क्यों फट जाता है, क्योंकि आप जो भी चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं शायद वो प्रॉपर से धुली हुई नहीं भी होती है, वो भी एक रीज़न होता है। चलिए एक फास्ट आंच पर इसे उबाल खिला लीजिए। जब उबाल आ जाए तो स्लो आंच करके इसे स्लो आंच पर तकरीबन 10 मिनट तक पकने दीजिए। ये 10 मिनट स्लो आंच पर पक रहा है तो मैं इसे पीछे रख देती हूँ और यहाँ सामने की साइड पर पैन रख देती हूँ, फ्राई पैन। अब ये फ्राई पैन के अंदर आप सबसे पहले मैं यहाँ 1 टेबलस्पून, 1.5 टेबलस्पून जितना घी डाल रही हूँ। अब इसे मैं क्या कर रही हूँ, चारोली फ्राई कर लेती हूँ। क्यों? क्योंकि चारोली है ना थोड़ी सी गीली है, तो अगर आप मैं गीली गीली डालूंगी सारी बाकी, अ, ड्राई फ्रूट्स के साथ तो वो थोड़ा, अ, ड्राई नहीं होगा अगर ये चारोली, तो फिर वो दूध में जाएगी तो हमारा दूध खराब हो सकता है, हाँ, क्योंकि उसमें पानी है। अब ये सेपरेटली मैं क्या कर रही हूँ, आधे एक मिनट के लिए चारोली को मैंने फ्राई कर लिया और जो भी इसका, अ, गीलापन था ना वो सारा निकाल दिया, फ्राई कर लिया तो निकल गया उसका गीलापन और इसे निकाल कर मैंने साइड पर रख दिया। अब इस, ये देखिए साइड पर रख दीजिए। अब इसके अंदर मैं और 2-3 टेबलस्पून जितना घी डाल रही हूँ, असली घी यहाँ मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। और यहाँ पर डाल दीजिए हमारी सेवई। ये रोस्टेड सेवई है, चूल्हा मैं मीडियम पर रखी हूँ और बार-बार बीच-बीच में चलाते रहिए और इसे भून लीजिए। बस थोड़ी सी कलर चेंज हो जाए उतना ही आपने भूनना है, लेकिन बार-बार चलाते रहिएगा। यूजुअली ना मैं चारोली को अगले दिन ही भिगा कर फिर उसे नितार कर उसे थोड़ा सा एक प्लेट के अंदर खुला डाल देती हूँ और हवा के नीचे रख देती हूँ कि वो पूरी तरीके से सूख जाए, फिर नेक्स्ट डे मैं यूज़ करती हूँ। लेकिन इस बार मैंने ऐसा नहीं किया है क्योंकि कभी-कभी ऐसा रहता है कि हमारे पास समय कम रहता है ना, इसके लिए मैं आपको ऐसा बता रही हूँ। चलिए अभी बादाम भी डाल दीजिए, पिस्ते भी डाल दीजिए और 2-3 हरी इलायची मैंने इसमें डाल दी है। मैंने माफ़ी चाहती हूँ कि स्टार्ट में शॉर्ट में दिखा नहीं पाई, <laughs> मैं बहुत एक्साइटेड हो गई। अब इसे फ्राई कर लीजिए। मैं थोड़ा सा असली घी और ज़्यादा डाल रही हूँ, 1 टेबलस्पून जितना। बादाम पिस्ते डालने के समय मैंने चूल्हा स्लो कर दिया था क्योंकि मेरी जो फ्राई पैन है ना ये स्टील की है, लेकिन आप चाहें तो मीडियम आंच रख सकते हैं।
अब बस इन्हें आप ये जो हमारी सेवई है इसे दो मिनट मीडियम आंच पर भूनें और एक मिनट हमारे जो पिस्ते, बादाम और उसके साथ भूनें। चलिए अब यहाँ पर मैं ये चूल्हे के ऊपर दूध रख दी हूँ और क्विकली ये जो हमने भुनी है ये सारे ड्राई फ्रूट्स डाल दीजिए सेवई के साथ और चला लीजिए। अब इसमें थ्री फोर्थ कप शक्कर डाल दीजिए। अच्छा, अब यहाँ पर मैंने जो साइड पर रखी है चारोली मैं वो भी डाल देती हूँ।
सबसे पहले मिक्स कर लीजिए और दूध को ना ये जो फ्राई पैन के अंदर थोड़ा डालकर इसमें चलाकर वापस इसमें डाल दीजिएगा, तो जो भी लगा हुआ होगा वो सारा आपको मिल जाएगा।
अच्छा, अगर आपने चारोली पहले से करके रखी है, जैसे मैंने आपसे बताया एक दिन पहले ही, और उसे सुखा के रखी है, तो आप जब बादाम पिस्ते डालते हो ना फ्राई करने में, उसी टाइम पे डाल दीजिएगा। हाँ, अभी चूल्हा मीडियम आंच करके या फास्ट आंच करके इसमें एक उबाल आ जाने दीजिए। जब एक उबाल आ जाता है तो स्लो आंच करके पंद्रह सत्रह मिनट तक पकने दीजिए। मैंने टोटल पंद्रह मिनट पकाए हैं। अच्छा, ये जो हरी इलायची है मैंने तीन डाली है, आप चार भी डाल सकते हैं। बादाम पिस्ते आप आपके हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चारोली आपने नहीं डालनी तो आप स्किप कर सकते हैं। अच्छा, चारोली अगर आपने फ़र्ज़ करो सुबह में ही मेरी तरह एक दो घंटे भिगाई है और आपको उसे सुखाने का समय नहीं मिला तो आप मेरी तरह कर सकते हो जैसे मैंने फ्राई किया था। चलिए, चूल्हे को मैंने कर दिया स्लो आंच और तकरीबन इसे अब मैं पंद्रह सोलह मिनट तक पकने देती हूँ। पंद्रह सोलह मिनट हो चुकी है, आप देख सकते हैं कलर के साथ चेंज और क्रीमिश हो गया और हल्का गाढ़ा हो गया, क्योंकि अभी है ना आप चूल्हा बंद कर दें पंद्रह सोलह मिनट के बाद, तो जब वो थोड़ा रूम टेम्परेचर पे आएगा तो एज it is गाढ़ा हो जाएगा। तो आपको गाढ़ा करने के लिए कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कलर आपको ऐसा क्रीमिश करने के लिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। बस ये पक गया हमारा शीर खुरमा। मुझे बहुत अच्छा लगता है इस तरीके से ऊपर जो असली घी फ्लोट होता है मुझे बड़ा मज़ा आता है। लेकिन अगर आपको चाहिए असली घी कम डालना है तो कम डालिएगा। मैंने चार पाँच टेबल स्पून डाला है, आप एक दो टेबल स्पून डालिएगा। तो उस सूरत में आप नॉन स्टिक फ्राई पैन में ही फ्राई कीजिएगा ये जो हमने हमारे ड्राई फ्रूट्स फ्राई किए हैं। अगर आपको ज़्यादा सेवई पसंद नहीं है तो 50 ग्राम के बजाय 25 ग्राम सेवई डालिएगा, लेकिन ये जो गाढ़ापन है ना सेवई से ही आता है। मैंने कटे हुए बादाम पिस्ते बाजार के लिए हैं, लेकिन अगर आपको घर में करना है, काटना है, तो आप क्या कीजिए, थोड़ा सा गर्म पानी करके आप जो बादाम है उसे एक दिन पहले छः सात घंटे के लिए भिगाने रख दीजिए। जब छः सात घंटे हो जाए तो उसके छील निकाल कर उसको नितार लीजिए, छील निकाल लीजिए और फिर उसके बारीक बारीक चॉप कर लीजिए, पीसेस कर लीजिए। और अब पिस्ते पे आते हैं तो पिस्ते को पानी गर्म करके डालने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल पानी में उसे दो घंटा भिगा के रखिए, दो घंटा हो जाए नितार लीजिए और उसके छील निकाल कर इसको भी बारीक बारीक काट लीजिए और उसी के समय आप चारोली भी कर लीजिएगा। तो ये देखिए क्या बढ़िया और मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी लगे माशाल्लाह। ज़रूर बनाइएगा अपने
ईद के दिन शीर खुरमा मज़ेदार सा मज़ा आ जाएगा बना कर भी खा कर भी। और आप सबको मेरे और मेरी फैमिली की ओर से बहुत बहुत ईद की मुबारकबाद। अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं चिकन बिरयानी, एकदम बाहर जैसे रेस्टोरेंट स्टाइल ही घर पर बनेगी। और हाँ, घर के हाजिर मसालों से आपको पैकेट मसाले की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बिरयानी बनाते हैं आज की। चलिए चलिए हम घर पर क्विकली Biryani Masala बना लेते हैं। ये है एक छोटा चाय का चम्मच काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, एक जावित्री, छोटा टुकड़ा जायफल का वन फोर्थ पोर्शन ही है, एक बादियान, दस हरी इलायची, एक छोटा चाय का चम्मच सौंफ, दस बारह लौंग और एक छोटा चाय का चम्मच साबुत जीरा। अब इन सबको मिक्सर जार के अंदर डालकर बहुत अच्छा बारीक पीस लीजिए, पाउडर होए तक पीस लीजिए बिना पानी डाले, और इसे साइड पर रख दीजिए। अच्छा, आप चाहें तो तेज पत्ता भी डाल सकते हैं एक छोटा सा, और एक छोटी डांडी दालचीनी की भी आप डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। अब यहाँ ये एक किलो तक की चिकन है, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धो के नितारने के लिए मैंने दस पंद्रह मिनट के लिए साइड पर रख दिया था। अब एक बड़े से बर्तन में डाल दीजिए इस चिकन को। इसमें डाल दीजिए चार छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर और दो छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। वैसे ये नॉन स्पाइसी है, सिर्फ कलर के लिए मैं डालती हूँ हमेशा। और एक छोटा चाय का चम्मच स्पाइसी वाला लाल मिर्च का पाउडर। अगर आपके पास आ, सिर्फ स्पाइसी वाला हो तो सिर्फ एक ही छोटा चाय का चम्मच डालिएगा। हाँ, एक छोटा चाय का चम्मच नमक, एक छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर, चार टेबलस्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और थोड़ा सा रेड फूड कलर डाल रही हूँ, ऑप्शनल है, आप पुदीना डाल सकते हैं। मैंने सूखा हुआ पुदीना डाला है, ये बारीक कटी हुई kothmir फ्रेश वाली डाल दी मैंने। और ये है तकरीबन एक कप दही, समझिए ना ढाई सौ ग्राम दही होगी। सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद ये जो पाउडर साइड पर रखा है ये डालने के बाद भी बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। सारी चीज़ों को मिक्स करके फिर अभी ढक कर फ्रिज में आपके पास जितना समय हो, दो घंटा, चार घंटा, छः घंटा मैरिनेट करने के लिए रख दीजिए। आप चाहें तो रात को आप मैरिनेट करके फिर नेक्स्ट डे बना सकते हैं। मैं तीन चार घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख देती हूँ ढक कर। भाई मैं मुंबई की हूँ तो हम आलू <laughs> ज़रूर डालते हैं, आपने नहीं डालना है तो कोई बात नहीं, आप मत डालिएगा, ये सारा स्टेप स्किप कर दीजिए। आलूओं को काट लीजिए और फिर धोकर उनमें नमक डाल दीजिए और तेल के अंदर आलूओं को डाल दीजिए और इन्हें बार-बार चलाते हुए मीडियम आंच पर इन्हें आप लाइट गोल्डन ब्राउन हुए तक फ्राई कर लीजिए। यूजुअली मैं तो क्या करती हूँ,
इसे स्लो पर रख के इसे ढक कर कुछ देर अच्छे से पकने रख देती हूँ। मुझे बहुत अच्छे सॉफ्ट हो जाते हैं ना अंदर से, वैसे बड़ा बहुत पसंद है बिरयानी के अंदर, तो इसके लिए मैं वैसा करती हूँ। लेकिन आप सिर्फ लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो वहाँ इन्हें निकाल लीजिए और साइड पर रख दीजिए। अब यही तेल के अंदर आप चाहे तो निकाल सकते हैं, आपको ऐसा ज़्यादा लग रहा है तो। यहाँ मैं डाल रही हूँ प्याज, ये स्लाइस करी हुई प्याज है, तकरीबन 400 ग्राम है, समझिए ना 5 मीडियम साइज की प्याज होगी। अब इसे बार-बार चलाते रहिए और ये प्याज को फ्राई कर लीजिए फास्ट आंच पर। आपने तब तक फ्राई करना है जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती, तब तक बार-बार चलाते रहिएगा। ये देखिए लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाएगी और इसे इस तरीके से नितार नितार कर एक टिश्यू पेपर के ऊपर डाल दीजिए, थोड़ी निकाल लीजिए इसमें से और बाकी की रहने दीजिए उसके अंदर, हमारे तेल के अंदर। हम आगे का प्रोसीजरिंग शुरू करते हैं। ये जो निकाली है हम ऊपर से डालने के लिए रखे हैं। अब चलिए यहाँ मैंने 3 टमाटरों को पहिए की शेप में काट के रखा है, इसे डाल दीजिए प्याज के अंदर और इसे बार-बार चलाते हुए फ्राई कर लीजिए टमाटरों को। मैंने फास्ट आंच कर दिया। ये देखिए प्याज क्या बढ़िया सी क्रिस्पी हुई है। अब इसे तकरीबन 3-4 मिनट तक टमाटरों को फास्ट आंच पर पकने दीजिए, तो ये थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे ना। चलिए 3-4 मिनट हो जाए तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारी जो चिकन साइड पे रखी है सारे मैरिनेशन के साथ डाल दीजिए, कुछ भी लगा हुआ <laughs> रहना नहीं चाहिए, चीज़ें बहुत महंगी आती है बाबा। तो ये सारी चीज़ों को डाल दीजिए और बार-बार चलाते हुए चिकन को 4-5 मिनट तक पका लीजिए। मैं टोटल 5 मिनट तक फास्ट आंच पर चिकन को पका रही हूँ। तो जब तकरीबन 2.5 मिनट हो जाए ना, तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ 12 से 13 आलू बुखारे। अच्छा, ये आलू बुखारे बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे और बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं। इनफैक्ट अगर आपने भटियारियों का शादियों में खा खाया हो बिरयानी, तो उसमें आपने डेफिनेटली ये देखा होगा, खाया होगा, आपके मुंह में भी आया होगा। तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, हमेशा मैं डालती हूँ। तो इसे डालकर मिक्स कर लीजिए। अब 2.5 मिनट और बाकी है, तो 2.5 मिनट इसे पकने दीजिए बार-बार चलाते हुए। उसके बाद यहाँ पर मैं डाल देती हूँ आधा कप पानी। अब पानी मैं आधा कप डाल रही हूँ, आप 1/4 कप जितना डाल सकते हैं अगर आपको कम ग्रेवी चाहिए तो। और इसमें एक उबाल आ जाने दीजिए, एक उबाल आ जाता है तो स्लो आंच करके इसे ढक कर 12-13 मिनट तक पकने दीजिए। हमें चिकन तकरीबन 85 टू 90% तक ही पकानी है, पूरी तरीके से नहीं पकानी। मेरे बड़े-बड़े पीस थे, इसके लिए मैं तकरीबन 12-13 मिनट तक पकने रहने देती हूँ। चलिए 12-13 मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं मैंने चूल्हा कर दिया है बंद और इसे एक बार चला लीजिए। अच्छा, अगर आपको लग रहा है, अभी मैं इसे ऐसे ही रहने देती हूँ क्योंकि अब मैं चावलों का करूँगी तो ये ठंडी होने के बाद भी गाढ़ी हो जाएगी, लेकिन अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा पानी है तो आप सुखा लीजिए आपके हिसाब से। चलिए अब मैं क्या कर रही हूँ, चावलों पे आती हूँ। मैंने आधे घंटे पहले चावलों को भिगा के रख दिया था 2-3 पानी से धोने के बाद। उसके बाद यहाँ पानी बॉईल करने रखा, उसमें गर्म पानी के अंदर मैंने डाला गरम मसाले। नमक ज़्यादा ही डालना है क्योंकि चावलों के भाग से ज़्यादा ही नमक जाता है, आपको पता है बिरयानी में थोड़ा खारा होना चाहिए इसका पानी। और उसके साथ-साथ थोड़ा सा मैंने नींबू का रस डाला था और दो तीन टेबलस्पून जितना तेल डालकर इसे बॉईल कर लीजिए। तकरीबन नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव परसेंट तक ये देखिए हो जाए हमारी बासमती राइस, तो इन्हें नितार कर साइड पर रख दीजिए। तो ये आप देख सकते हैं बढ़िया से हमारे चावल रेडी हो गए हैं। और ये देखिए हमारी ग्रेवी, ये आप देख सकते हैं। मुझे थोड़ी सी है ना जो बिरयानी ना मसाले वाली थोड़ी अच्छी लगती है, तो मैं हमेशा थोड़ी सी ग्रेवी रहने देती हूँ, लेकिन आपको चाहिए तो आप अच्छे से सुखा सकते हो। हाँ, चलिए अब एक बिरयानी की पतीली लीजिए, उस पर पहले नीचे दो तीन बड़े चम्मच इसके डाल दीजिए बॉईल करे हुए बासमती राइस। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये जो चिकन के पीसेस है इसे नीचे लगाते जाएं, चारों ओर फैला फैला कर लगाएं, सो that आपको भी <laughs> समझ में आए कि चिकन के पीसेस कहाँ कहाँ हैं। नहीं तो क्या होता है ना, हम सब एक ही जगह डाल देते हैं तो सब एक ही जगह होते हैं, हमें पता ही नहीं चलता है कि चिकन कहाँ गई। <laughs> मेरे यहाँ तो ये बहुत बार होता है, तो मैं अब से क्या करती हूँ, फैला फैला के डालती हूँ कि मुझे पता है चिकन के पीसेस कहाँ हैं। जब चिकन के पीसेस डाल दें तो उसके बाद सारी जो ग्रेवी है उसके ऊपर डाल दीजिए, आलूओं को भी फैला फैला कर डाल दीजिए और उसके बाद खूब सारी बारीक कटी हुई kothmir यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। आप चाहें तो पुदीना भी बारीक कटा हुआ डाल सकते हैं और थोड़े से आप चाहें तो इस पे बिरिस्ता भी डाल सकते हैं। हाँ, अब ये जो बाकी के बचे हुए, आप चाहें तो हरी मिर्चियाँ भी बारीक काट कर डाल सकते हैं। मैं उतना ज़्यादा स्पाइसी खाती नहीं हूँ बच्चे की वजह से, नहीं आप डाल सकते हैं हरी मिर्चियाँ इसके अंदर। अब बाकी के बचे हुए चावल इसके ऊपर स्प्रेड आउट कर दीजिए ऐसे, और इसके ऊपर अब हम डालेंगे थ्री फोर्थ कप जितना दूध चारों ओर फैला दीजिए। आप चाहें तो पानी भी छिड़क सकते हैं, थ्री फोर्थ कप। और मैं यहाँ फूड कलर थोड़े से पानी में डालकर रखी थी केसरी वाला, उसे थोड़ा चारों ओर फैला देती हूँ। और ये बिरिस्ता ऊपर खूब सारा डाल दीजिए, खूब सारी बारीक कटी हुई kothmir यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। चार पाँच टेबल स्पून असली घी के हमेशा मैं डालती हूँ, तो आपने डालना है तो आप डाल सकते हैं, आप लोग कम डालना है तो कम डालिए, या स्किप करना है तो स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे ढक दीजिए। साइड पर मैंने तवे को फास्ट आंच पर गरम कर लिया था अच्छा, और वो तवे को अब मैं यहाँ चूल्हा फास्ट आंच करके नीचे रख देती हूँ तवे को, और उसके ऊपर हमारी ये जो बिरयानी की जो पतीली है वो रख दीजिए। अब फास्ट आंच पर तवे के साथ आप चाहें तो पाँच मिनट तक रख सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ एक ही मिनट हमेशा रखती हूँ और स्लो आंच करके तकरीबन बीस पच्चीस मिनट तक दम पर रहने देती हूँ। मैंने कुछ वजन भी रख दिया है, स्लो आंच पर अभी इसे पकने दीजिए। चलिए पच्चीस मिनट हो चुकी है, मैंने चूल्हा कर दिया बंद और इसे खोल लीजिए। अब ये देखिए अच्छी भाप भी फूटी है। मैं एक टेस्ट कर लेती हूँ। इस तरीके से आप चम्मच डालेंगे और सिर्फ तेल निकला, मतलब एकदम परफेक्टली बिरयानी हो चुकी है। अब क्या कीजिए मालूम है, इसे एज it is ढक कर दस मिनट रहने दीजिए। जब दस मिनट हो जाए, लेकिन है ना नीचे से तवा हटा लीजिएगा। मैं हमेशा नीचे से तवा हटा लेती हूँ और दस मिनट एज it is रहने देती हूँ। उसके बाद अब ये दस मिनट हो चुके हैं, ये बिरयानी पक चुकी है और इसे निकाल लीजिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर। और ये बन गई हमारी बढ़िया सी रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन बिरयानी दम वाली बहुत ही मज़ेदार बनती है, बिना पैकेट के मसाले के बनती है, बहुत ही लजीज होती है। इसे एक बड़े से बाउल में निकाल लीजिए या फिर प्लेट में निकाल लीजिए और किसी भी कचुम्बर के साथ सर्व कीजिए। अच्छा, अगर आपने तवा रख के पाँच मिनट पर ये जो पतीली को फास्ट आंच पर गरम किया है तो आप 20 मिनट ही रखिए, बट आपने देखा मैंने सिर्फ एक मिनट ही फास्ट आंच पर गरम किया था, तो इसके लिए मैंने 25 मिनट रखा है। आपने देखा मैंने हरी मिर्चियों का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है, बट आप चाहें तो जब चिकन आप मैरिनेट करते हैं तो एक छोटा चाय का चम्मच आप पिसी हुई हरी मिर्च डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डालती हूँ क्योंकि मुझे उतनी स्पाइसी चीज़ें पसंद नहीं है। अच्छा, आप चाहें तो हरी मिर्चियाँ जब आप चिकन की तय लगा देते हैं बिरयानी असेंबल करने में, वहाँ पर भी हरी मिर्चियाँ डाल सकते हैं आप, बट मैंने कहीं पर भी उसका इस्तेमाल नहीं किया है। सर्व करने के टाइम पे बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और बिरिस्ता भी जो बचा हुआ है डालकर सर्व कीजिएगा। मैं यहाँ कचुम्बर के साथ सर्व कर रही हूँ। अच्छा, वैसे मैंने खूब सारी बिरयानी की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की है, सीरीज़ शुरू की है मैंने बिरयानी की, तो सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है। इनफैक्ट प्लेलिस्ट का लिंक ही डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। और आप सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक, आपकी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा दानेदार चिकन का korma, एकदम मज़ेदार और घर के हाजिर मसालों से। ये आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा korma बना है। आप ईद पर बना सकते हो और बहुत ही डिलीशियस लगेगा। रोटी, पराठा, फुल्का, बटर नान किसी के भी साथ सर्व कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, यह है तकरीबन साढ़े सात सौ ग्राम चिकन है, आप एक किलो तक की ले सकते हैं। मैंने चर्बी निकाल ली, दो तीन पानी से धो के नितारने दस पंद्रह मिनट के लिए छन्नी के ऊपर मैंने साइड पर रख दिया था। अब छुरी की मदद से इस तरीके से पोक कर दीजिए तो जो मसाला हम डालेंगे वो अंदर तक रीच हो जाएगा ना। तो अब उसे एक बाउल में डाल दीजिए और नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार। मैं थ्री फोर्थ छोटे चाय का चम्मच डाल रही हूँ। दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दीजिए। चार छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर, दो छोटे चाय के चम्मच भरकर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच मैं जो स्पाइसी वाली लाल मिर्ची का पाउडर आता है ना वो भरकर डाल रही हूँ। आप चाहें तो एक छोटा चाय का चम्मच डाल सकते हैं। एक कप भरकर गाढ़ी दही।
अब ये सारी चीज़ को मिक्स कर लीजिए और ढककर फ्रिज में आधे एक घंटे के लिए या जितना समय आपके पास हो उतने समय के लिए मैरिनेट करने रख दीजिए। अगर आप चाहें तो अगले दिन रात को भी इसे मैरिनेट करके नेक्स्ट डे बना सकते हैं। जब तक चिकन मैरिनेट हो रही है दूसरी प्रिपरेशंस कर लेते हैं। ये एक टेबलस्पून खसखस है और ये है तकरीबन आठ बादाम मैंने छिलके के साथ ही लिए हैं और ये दस काजू है। इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और इसे भीगने के लिए, सोख होने के लिए साइड पर रहने दीजिए पंद्रह बीस मिनट के लिए। तब तक इसके अलावा हम अभी प्याज पर आते हैं। ये तकरीबन ढाई सौ ग्राम प्याज है, समझिए ना, चार मीडियम साइज की थी। इसे लंबी लंबी स्लाइस में काट लीजिए और अच्छा तेल डालकर उसमें खुले तेल में इस तरीके से फ्राई कर लीजिए। हमें बिरिस्ता बनाना है। फ्राई करना है कि लाइट गोल्डन ब्राउन होए ना, बस वहां पर ही निकाल लीजिए। नितार कर थोड़ा सा इस तरीके से प्रेस करके निकालिएगा और इसे निकाल कर टिश्यू पेपर के ऊपर साइड पर रख दीजिए, क्योंकि ये जो है ना प्याज, उसका बाद में जब पकने के बाद भी, बाहर निकलने के बाद भी उसका कुकिंग प्रोसेस चलता रहता है। तो लाइट गोल्डन ब्राउन होए तभी निकालना, नहीं तो बहुत ज़्यादा काली हो जाएगी तो हमारा जो सालन है ना कड़वा टेस्ट में होगा। चलिए अब यहाँ पर पंद्रह मिनट हो चुके हैं बादाम, काजू और खसखस को भीगते हुए, तो इन्हें एक मिक्सर जार में डालकर बहुत अच्छा फाइन हो, पेस्ट होए तक इसे पीस लीजिए ऐसे, और इसे साइड पर रख दीजिए। अब हम एक और प्रिपरेशन कर लेते हैं। ये तकरीबन वन फोर्थ जायफल है, चार पांच हरी इलायची, एक जावित्री और एक बड़ी इलायची काली वाली। ये सारे को आप उखल में डालकर बहुत अच्छा कूट लीजिए एकदम बारीक होए तक, या फिर आप मिक्सर जार में भी डालकर इसे पीस सकते हैं। यूजुअली मैं इसे कूट लेती हूँ। ये देखिए ऐसे इसे कूट कर साइड पर रख दीजिए। और ये जो बड़े-बड़े आपको लगे इसकी जो स्किन हरी इलायची की, तो उसे निकाल कर फेंक दीजिएगा और इसे अभी हम साइड पर रख देते हैं। जो फ्राई करी हुई अनियंस आप देख सकते हैं कैसी थोड़ी डार्क हो गई ना। तो चलिए अब इन्हें आप चाहें तो हाथों की मदद से क्रश कर लीजिए, या फिर मैं तो क्या कर रही हूँ मिक्सर जार के अंदर डालकर इसे बारीक पीस लेती हूँ ऐसे, और इसे साइड पर रख दीजिए। जब तक चिकन मैरिनेट हो रही थी हमने ये तीनों प्रिपरेशन कर ली। चलिए अब हम कढ़ाई की ओर चलते हैं और जो तेल था उसमें से मैंने थोड़ा निकाल लिया है। और अब ये गरम मसाले हैं, ये आधा छोटा चाय का चम्मच ज़ीरा, चार हरी इलायची, चार पाँच लौंग, दो तीन तेज पत्ता और चार पाँच काली मिर्च, ये सारा डाल दीजिए। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और तेल में थोड़ा सा ये गरम मसालों को तड़तड़ा जाने दीजिए। जब अच्छे तड़तड़ा जाए तो जो चिकन मैरिनेट करके हमने आधे पौने घंटे पे पहले साइड पर रखी थी वो सारी डाल दीजिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर, और फास्ट आंच पर इसे बार-बार चलाते हुए चिकन को दो तीन मिनट तक पकने दीजिए। मैं तीन मिनट तक पका रही हूँ, आप चाहें तो मीडियम पर रख सकते हैं, बट मैंने फास्ट आंच पर चूल्हा रखा है।
जब दो तीन मिनट तक पका लें तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और इसे ढक कर तकरीबन 10-12 मिनट तक पकने दीजिए। जब 10-12 मिनट हो जाएगी तो तकरीबन 70% तक हमारी ये जो चिकन है ये गल चुकी होगी। जैसे आप देख सकते हैं दही और चिकन दोनों का पानी छूटा है तो हमें इसे सुखा लेना है। चूल्हा फास्ट आंच करके इसे सुखा लीजिए। तब तक सुखाना है जब तक यहाँ तेल ऊपर नहीं आ जाता और भून नहीं जाता और ये सूख नहीं जाता हमारा ये जो ग्रेवी है। अच्छा, अब इसी के दरमियान में मैं डाल देती हूँ चूल्हा मीडियम आंच करके एक बार चला लेती हूँ। और वो जो कूट के नहीं रखा है, सबसे पहले जो मसाला मैंने कूट के रखा था, जो हरी हरी इलायची वगैरह डाला हुआ, वो डाल देती हूँ। अच्छा, बिरिस्ता जो हमने पीस कर रखा है वो डाल दीजिए। और उसके साथ साथ वो जो हमने सफ़ेद जो काजू और बादाम का पेस्ट बना के रखा है वो भी डाल दीजिए। और इसे सबसे पहले तो बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो इसी के दरमियान में क्या हुआ कि हमने जो मसाले जो सारे डाले हैं वो भुना भी जाएंगे, ये मसाले जो पानी जो छूटा हुआ था वो भी भून जाएगा और तेल छूट जाएगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं तेल छूट गया ना। तो अब यहाँ पर मैं मिक्सर, दोनों मिक्सर जार के अंदर से चलाकर मैंने एक कप पानी डाला है। अब पानी टोटली आपके ऊपर है, आप कम भी डाल सकते हैं। इसे मिक्स कर लीजिए और चला लीजिए। अगर आपको नमक कम लगे तो चुटकी भर या नमक जो हिसाब से आपने एडजस्ट करना है एडजस्ट कर लीजिए और इसे फास्ट आंच पर उबाल खिला लीजिए। जब अच्छा उबाल आ जाता है तो स्लो आंच करके तकरीबन 12-13 मिनट तक दम पर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक चिकन पूरी तरीके से गल नहीं जाती। चलिए, तकरीबन 12 मिनट हो चुके हैं और चिकन गल चुकी है, क्योंकि मेरी चिकन बहुत छोटी थी। तो चलिए, अब 12 मिनट के बाद आप बराबर से मेरा ग्रेवी भी परफेक्ट है, तेल भी आप देख सकते हैं मज़ेदार सा। अगर तरी वाला ना सालन हो कोरमा दानेदार तो मज़ा ही क्या है। आप देख सकते हैं क्या बढ़िया दानेदार हमारा चिकन कोरमा रेडी है। अब आप थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए इसके ऊपर बारीक कटा हुआ। अच्छा, आप चाहें ना तो इस समय आप थोड़ा सा एक छोटा चाय का चम्मच केवड़ा वाटर डाल सकते हैं। मैं उतनी बड़ी फ़ैन नहीं हूँ उसकी तो मैंने नहीं डाला और मैंने चूल्हा कर दिया बंद। अब आप इसे रोटी, पराठा, फुल्का, बटर नान किसी के भी साथ सर्व कीजिए। वैसे इनमें से कुछ की रेसिपी लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। वैसे मैंने कुछ कोरमों की रेसिपीज़ या फिर आप कह सकें ग्रेवीज़ की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड की है, सारे प्लेलिस्ट लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।